दोस्तों ये है Samsung Crystal Ultra H D forty three inch का एक फोर के टीवी, जहां पर आपको मिलेगा great picture quality, immersive sound और साथ ही साथ इसके जो आईओटी फंक्शनैलिटीज हैं, जो स्मार्ट फीचर्स इसके अंदर दिए गए हैं, वो आपके यूज करने का एक्सपीरियंस अच्छा करेगा। एंड इनफैक्ट अगर आपका बजट तीस से पैंतीस हजार के बीच में होगा तो ये एक परफेक्ट ऑप्शन हो सकता है। Best buy link description box में तो आपको मिलेगा, बट पहले ये वीडियो देखो, समझो एंड then फिर आप बाय करना। tech guide स्टाइल में इस वीडियो को हमने बनाया है, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो इस टीवी का दोस्तों सबसे पहले कुछ स्मार्ट फीचर्स की बात करते हैं तो स्मार्ट हब आपको मिलता है, जहां पर आप देख सकते हैं कंटेंट को बहुत अच्छे से एक्सपीरियंस करके। इवन दोस्तों यहां पर से जितने भी आपको टीवीज के शोज ये सब मिलते हैं वो सब चीज़ यहाँ पर से आपको ग्रुप करके दे दिए जाते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। इनफैक्ट दोस्तों यहाँ पर से आप इजीली सब चीज़ों को एक्सेस भी कर सकते हैं। यहाँ पर से आपको कनेक्टेड डिवाइसेस मिलता है, सेटिंग्स मिलता है, इवन आप चाहो तो यहाँ पर से सर्च कर सकते हैं। और यहीं पर से दोस्तों अगर हम कनेक्टेड डिवाइस की बात करते हैं तो स्मार्ट थिंग्स जो आपको मिलता है, इसको अगर आप क्लिक करके देखते हैं तो जितने भी आपके स्मार्ट डिवाइसेस है उसको चाहो तो यहीं पर से आप कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं और ऑटोमेट कर सकते हैं। इसके साथ साथ काम ऑनबोर्डिंग विद काम टेक आपको यहाँ पर से मिलता है, जहां पर आप अपने जो स्मार्ट डिवाइसेस है उनको स्कैन करके एक बार में ऐड कर सकते हैं और आराम से यूज कर सकते हैं हैसल फ्री। इसके साथ साथ दोस्तों आईओटी सेंसर्स भी आपको मिलते हैं, लाइक लाइट सेंसर जो कि डिटेक्ट करेगा आपके रूम के लाइट के कंडीशन को और आपके व्यूइंग एक्सपीरियंस को और अच्छा बनाता है, लाइक लाइट ऑन कर देगा या फिर कर्टन्स को यहाँ पर से आपका राइज कर देगा। साथ ही साथ कैमरा सेंसर्स भी यहाँ पर आपको मिलते हैं जो कि रिसीव करेगा अलर्ट्स अगर कुछ भी डिटेक्ट करेगा आपके रूम के अंदर, जो कि आपको एक तरीके से सिक्योरिटी वाइज फील करा देगा दोस्तों। इसके अलावा video calling with slim fit camera का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप चाहो तो इजीली यहाँ पर से एक्सेस कर सकते हैं। आप चाहो तो यू एस बी कैमरा का भी यूज कर सकते हो या फिर स्मार्टफोन का भी यूज कर सकते हो और आप आराम से कनेक्ट करके वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, वो भी काफी अच्छी क्वालिटी के साथ। इसके साथ साथ आपको टीवी प्लस का भी ऑप्शन मिलता है, जहां पर से पचपन ग्लोबल एंड इवन दोस्तों आपको लोकल लाइव चैनल्स भी मिलते हैं लाइक रिपब्लिक टीवी, डिस्कवरी जैसे, और इसको चाहो तो आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर से पूरा गाइड भी दिया जाता है और इसका जो इंटरफेस है वो भी काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है। अब जहां तक रही बात दोस्तों पिक्चर की क्वालिटी की, तो आप एक बार देख लो, बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आपको मिलती है। बट टेक्निकली अगर आपको मैं बताऊं तो ये तैंतालीस इंच का फोर के टीवी है और H D R ten plus का भी सपोर्ट आपको मिलता है, यानी कि हाई डायनामिक रेंज के साथ आपको मिलेगा। तो जो कलर के रेंज होंगे वो काफ़ी ज़्यादा इनॉर्मस होंगे और जो कलर की क्वालिटी होगी, डार्क सीन्स होंगे, वो भी काफ़ी अच्छे विजुअली अपीलिंग के साथ आपको मिलेंगे। इनफैक्ट यहाँ पर से वन बिलियन ट्रू कलर्स भी देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपको नेचुरल स्टेट्स देखने को मिलते हैं और जो कलर की क्वालिटी होगी इस टीवी जो प्रोड्यूस करके आपको दे रहा है वो काफ़ी अच्छा लगेगा। इनफैक्ट दोस्तों अगर हम डिज़ाइन की बात करते हैं तो आपको बेजल लेस डिज़ाइन देखने को मिलता है, इसकी वजह से आपको ना और ज़्यादा अच्छा फील कराएगा ये टीवी जब आप इसको विजुअली देखोगे तो। एंड इनफैक्ट दोस्तों यहाँ पर से आपको फिल्म मोड भी देखने को मिलता है, जो कि एक तरीके से ना हाई एंड टीवी में देखने को मिलता है। और यहाँ पर ये चीज को भी दिया गया है, तो अगेन आपको ना थोड़ा कलर सेंस बहुत ज्यादा अच्छा फील कराएगा। इनफैक्ट दोस्तों auto game mode and motion accelerator भी आपको देखने को मिलता है। तो अगर आप गेमिंग करते हैं और अगर आपको अच्छा फ्रेम रेट चाहिए विथ लो लेटेंसी, तो आपको अल्टीमेट गेमिंग एक्सपीरियंस भी यहाँ पर से देखने को मिलेगा अगर आप इस डिवाइस को कनेक्ट करके यूज करते हैं तो। अब चलो नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट फीचर की बात करते हैं जो कि साउंड है। तो यहाँ पर से बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं लाइक ओ टी एस लाइट। तो यहाँ पर से ऑब्जेक्ट ट्रैकिंग साउंड आपको मिल जाता है, जो कि नाम से ही समझ में आ रहा होगा। जो भी ऑब्जेक्ट के मूवमेंट होंगे उसके हिसाब से जो भी आप स्क्रीन पे देखोगे आपको वहां पर से साउंड सुनने को एक्सपीरियंस कराया जाएगा। तो ये एक तरीके से ना dynamic three D like sound आपको फील कराएगा दोस्तों। इनफैक्ट यहाँ पर से एडेप्टिव साउंड का भी ऑप्शन दिया जाता है, जो कि कंटेंट के हिसाब से दोस्तों आपको इमर्सिव साउंड एक्सपीरियंस करा देगा। इसके साथ साथ क्यू सिम्फनी का भी ऑप्शन दिया जाता है, जहां पर आप अपने टीवी एंड साउंड बार दोनों को परफेक्टली ट्यून कर सकते हैं और आपको अपने टीवी को ना म्यूट में करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये आपके टीवी एंड साउंड बार दोनों को अच्छे से ऑप्टिमाइज करके आपको बहुत अच्छा खासा साउंड का एक्सपीरियंस करा देगा। खैर दोस्तों यहां पर से बात कर लेते हैं साउंड के आउटपुट के बारे में। तो पहले आप लाइव डेमो सुन लो। तो यहाँ पर जो आपको साउंड का एक्सपीरियंस मिलता है दोस्तों, मैंने हंड्रेड परसेंट में भी करके देखा, कहीं पर भी आपको डिस्टॉर्शन नहीं मिलेगा। एंड यहाँ पर जो आपको तीन ऑप्शंस दिए जाते हैं ना, अगर साउंड को आप देखते हैं लाइक स्टैंडर्ड, तो वो थोड़ा लोअर सेटिंग में है। अगर आप इसको एम्पलीफाई करते हैं तो वो थोड़ा और लाउडनेस इंक्रीज कर देता है। इनफैक्ट अगर आप एम्पलीफाई करते हैं तो लाउडनेस और ज़्यादा बढ़ जाता है। एंड तीनों ही केस में मैंने डिस्टॉर्शन बिल्कुल नहीं देखा। वैसे यहाँ पर से दोस्तों इसका यूजर इंटरफेस काफी आसान है एंड इनफैक्ट आपको रिमोट में भी बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। बट चलो मैं आपको एक बार गाइड कर देता हूं। तो ऐप्स के ऑप्शन के अंदर आप जाओगे तो जो भी आपको यहां पर से डाउनलोड करना है कोई भी ऐप, तो आप चाहो तो इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे कुछ प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन तो आपको पहले से मिल जाता है, तो आप इनको यूज भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पर से आपको रिमोट में भी ये शॉर्टकट्स मिलते हैं लाइक नेटफ्लिक्स, इसके साथ साथ सैमसंग के टीवी प्लस का, प्राइम वीडियो एंड हॉटस्टार का भी यहाँ पर से आपको ऑप्शन दिया जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस को आप यूज कर लेना। एंड यहाँ पर से दोस्तों अगर हम होम की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं सैमसंग टीवी प्लस, नेटफ्लिक्स और जितने भी आपने ऐप को इंस्टॉल किया आप यहाँ पर से देख सकते हैं। इनफैक्ट आपको ना एप्पल टीवी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यूट्यूब और जियो सिनेमा के अंदर दोस्तों अगर आपको क्रिकेट मैच देखना है, लाइक अभी I P L चल रहा है, तो भी आप इसको चाहो तो फोर के में स्ट्रीम कर सकते हैं। मैंने इसको यूज करके भी देखा है, बहुत अच्छे से चलता है। एंड इसकी जो साउंड की क्वालिटी है, इनफैक्ट इसके जो पिक्चर की क्वालिटी है वो बहुत ज्यादा सुपर्ब है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको यहाँ पर से इंटरनेट यूज करना है तो आपको यहाँ पर से ये ऑप्शन भी दिया जाता है। एंड इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से जो भी चीज आप रिसेंट ओपन करोगे यहाँ पर से आप क्लियरली देख पाओगे और बाकी सारी चीज भी यहाँ पर से आप देख पाओगे। साथ ही साथ जो मूवीज हैं, टीवी के शोज हैं, वो सारे के छोटे छोटे थंबनेल्स आपको मिल जाते हैं और यहीं पर से आप क्लिक करके आराम से व्यू भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर से लेफ्ट की तरफ आप चाहो तो सर्च पे क्लिक करके कुछ भी सर्च कर सकते हैं, मीडिया का ऑप्शन आपको मिलता है। और कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर दोस्तों यहाँ पर से स्मार्ट थिंग टीवी वाला ऑप्शन भी आपको मिलता है और यहीं पर से आप चाहो तो क्लिक करके अगर इसके सोर्स को आप चेंज करना चाहते हैं तो भी यहाँ पर से आप चाहो तो कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर से फीचर्ड आपको मिलता है, लाइक यहाँ पर से आप चाहो तो कैमरा का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। और यहीं पर से आपको वर्क स्पेस का ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर दोस्तों आपको विंडोज पीसी, मैक या फिर सैमसंग डेस्क के थ्रू कनेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, जिसको आप अपने फोन में जाकर के अलाउ कर देंगे। और सैमसंग डेस्क मोड आपको बड़े स्क्रीन पे पीसी जैसा अनुभव देता है दोस्तों, जहां पर जो भी ऐप्स आपके फोन में है उसी को आप इस्तेमाल कर सकते हैं बड़े स्क्रीन पे। इसके अलावा यहां पर से आपको कनेक्शन गाइड और साथ ही साथ यूनिवर्सल रिमोट जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से नीचे की तरफ से आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, तो जो आपका साउंड का आउटपुट है उसको आप चाहो तो चेंज कर सकते हैं यहीं पर से। और अगर आपको ऑप्टिकल का आउटपुट देना है तो भी आप चाहो तो देख सकते हैं। स्लीप टाइमर का ऑप्शन आपको दिया जाता है, जो कि आप देख सकते हैं थर्टी मिनट, सिक्सटी मिनट, इसके अलावा वन ट्वेंटी मिनट एंड यहाँ पर से वन एटी मिनट का ऑप्शन आपको दिया जाता है। इको मोड आप अगर यूज करना चाहते हैं कर सकते हैं, मूवी मोड, इसके साथ साथ फिल्म मेकर जो मोड आपको दिया गया है वो यहीं पर से आप चाहो तो यूज कर सकते हैं। हमने फिलहाल इसको स्टैंडर्ड के अलावा इको मोड पे भी रखा है। पिक्चर का सेटअप अगर आप करना चाहते हैं, लाइक ब्राइटनेस ये सबको अगर आप ट्वीक करना चाहते हैं तो यहीं पर से आपको ऑप्शन दिया जाता है दोस्तों। इसके साथ साथ ब्लूटूथ डिवाइसेस को अगर आप ऐड करना चाहते हैं यहाँ पर से आप चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ जो साउंड का मोड है लाइक स्टैंडर्ड है अभी फिलहाल के लिए, यहाँ पर से आप चेंज करके एडेप्टिव साउंड भी कर सकते हैं एंड एम्पलीफाई भी आप यहाँ पर से कर सकते हैं, थोड़ा लाउडनेस बढ़ जाता है। वाईफाई का पूरा सेटअप यहाँ पर से आप चेक कर सकते हैं दोस्तों। गेम मोड अगर आपको ऑन करना है, अगर आपने डिवाइस को कनेक्ट किया है तो यहाँ पर से आपको मिल जाता है। इसके अलावा सबटाइटल भी आप ऑन कर सकते हैं एंड लैंग्वेजेस को भी आप चाहो तो सेट कर सकते हैं। एनर्जी का पावर सेवर आप देख लो, सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है एंड ऑल सेटिंग्स में यहाँ पर से आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से पैनल आपको मिल जाता है। और यहाँ पर भी चीज़ों को आप चाहो तो चेंज कर सकते हैं, like picture, sound, connection and इसके अलावा कुछ जनरल सेटिंग्स भी आपको यहाँ पर से देखने को मिलता है जो कि आप देख सकते हैं। और बहुत सारे ऑप्शंस हैं, यहीं पर से आप चाहो तो ट्विक करके चेंज कर सकते हैं। मैंने जो भी चीज़ें आपको दिखाया आउट ऑफ the box जो रीसेट कंडीशन में था वही सारा कुछ यहाँ पर मैंने आपको शो किया है। खैर दोस्तों इसके रिमोट के बारे में फंक्शनैलिटी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं पावर ऑन ऑफ का आपको बटन मिलता है
और यह है settings, numeric and option button और इसी के जस्ट बगल में आपको कलर बटन देखने को मिल जाता है।
साथ ही साथ यहाँ पर जो सर्कुलर राउंड आपको दिया गया है ऊपर नीचे लेफ्ट राइट आप स्क्रॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ ओके बटन मिलता है, यहाँ पर से आपको बैक बटन मिल जाता है। यहाँ पर होम बटन दिया गया है, ये प्ले पॉज के लिए है। अगर आपको वॉल्यूम अप करना है तो इस तरीके से आपको ऊपर की तरफ स्लाइड करना होगा, वॉल्यूम डाउन के लिए नीचे की तरफ स्लाइड करना होगा। म्यूट अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पर से क्लिक करके आप म्यूट कर सकते हैं, अनम्यूट कर सकते हैं। सिमिलरली चैनल को ऊपर नीचे करने के लिए दोस्तों आपको ऊपर नीचे का बटन दिया जाता है एंड बीच में अगर आप क्लिक करते हैं लॉन्ग प्रेस तो यहाँ पर से आपको ना जो चैनल का गाइड है वो खुल करके आ जाता है। साथ ही साथ अगर आपको यहाँ पर से नेटफ्लिक्स में डायरेक्टली जाना है तो आप यहाँ पर से क्लिक करके नेटफ्लिक्स में डायरेक्टली स्विच कर सकते हैं, यानी कि ये शॉर्टकट बटन्स हैं। तो नेटफ्लिक्स हो गया, samsung TV plus का ऑप्शन यहाँ पर से आपको मिलता है। साथ ही साथ प्राइम वीडियो के ऑप्शन आपको यहाँ पर से दिए जाते हैं and in fact Disney Hotstar का भी यहाँ पर से ऑप्शन आपको मिल जाता है इस टीवी के रिमोट के अंदर। और यहाँ पर से दोस्तों ऑन ऑफ का जो एनिमेशन है वो भी काफी अच्छा है, मैंने ऑफ किया है फिलहाल के लिए, और यहाँ पर से ऑन करते हैं तो इसका भी एनिमेशन काफी अच्छा मिलता है। वैसे ये जो टीवी है दोस्तों ये दो जीबी रैम एंड आठ जीबी के इंटरनल स्टोरेज के साथ मिलेगा, जहां पर आपको टाइजन ओएस देखने को मिल जाता है। वैसे चलो अनबॉक्सिंग पार्ट भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो क्रिस्टल अल्ट्रा एचडी एक सौ आठ सेंटीमीटर वाला ये टीवी है। प्राइसिंग डिटेल्स भी आप देख लो, वैसे इतना प्राइस आपको नहीं देना पड़ेगा दोस्तों। खैर यहाँ पर से इसको ओपन करने के बाद आपको अंदर के तरफ से ना बहुत कुछ देखने को मिलता है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। पहले इसको निकाल लेता हूँ और चेक कर लेता हूँ कि किस तरीके से ये डिलीवर हुआ था। तो भाई डिलीवरी तो काफी अच्छे से की गई थी। खैर यहाँ पर से यूजर मैनुअल आपको मिल जाता है दोस्तों, कुछ पेपर वर्क्स भी मिलते हैं, यहाँ पर से आप डिटेल्स चेक कर सकते हैं, बट ये बहुत ईजिली आपका इंस्टॉल हो जाता है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर से एक रिमोट भी आपको दिया गया है, जहां पर से कुछ शॉर्टकट बटन्स भी दिए गए हैं और ये काफी स्लिम है, लुक वाइज भी काफी एस्थेटिक आपको दिखता है। साथ ही साथ यहाँ पर से आपको दो सेल भी देखने को मिलते हैं, जो इसके साथ साथ दोस्तों एक कनेक्टर भी दिया गया है एंड एक केबल आपको दी जाती है दोस्तों, जो कि आप कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं। और ये थोड़ा सा ना इस पोर्शन में मुड़ा हुआ है, ये अगेन थोड़ा सा ना डिजाइन वाइज बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगा। एंड दो लेग्स आपको दिए जाते हैं दोस्तों, लेफ्ट एंड राइट। और अच्छी बात यह है कि सिंपली आप चाहो तो इंसर्ट कर सकते हैं। लाइक अगर आप राइट लेग को यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर से आप इंसर्ट करके डायरेक्टली यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं एंड सिमिलरली लेफ्ट लेग को भी आप लगा सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों ये अपने पैरों में आराम से खड़ा हो जाता है। एंड पीछे की तरफ से दोस्तों यहाँ पर से सारे यूजफुल पोर्ट्स आपको मिलेंगे और इसको स्टिकर के माध्यम से हाईलाइट भी किया गया है। लाइक पावर ऑन करने का ऑप्शन अगर आपको यूज करना है तो यहाँ इंसर्ट करना है। यू एस बी के पोर्ट आपको मिलते हैं, यहाँ पर भी एक ऑप्शन आपको दिया जाता है। एच डी एम आई का ई ए आर सी पोर्ट भी आपको दिया जाता है दोस्तों, और दो एच डी एम आई के इनपुट पॉइंट्स भी आपको दिए जाते हैं। साथ ही साथ एंटीना के भी ऑप्शन आपको यहाँ पर से मिल जाते हैं एंड इनफैक्ट आपको लैन पोर्ट का भी ऑप्शन दिया जाता है। अगर आप इसको वॉल माउंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर से ये सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं एंड पीछे की तरफ से ये काफी अच्छा लगता है दोस्तों। खैर नीचे की तरफ से आप देख सकते हैं लेग के बगल में दोस्तों यहाँ पर से स्पीकर्स आपको मिलते हैं एंड यहीं पर से दोस्तों आपको ना अच्छा साउंड का आउटपुट मिल जाएगा लेफ्ट एंड राइट। और यहीं पर से दोस्तों आपको पीछे दिखाऊं मैं अच्छे से तो ये पूरी तरीके से स्लिम है। तो अच्छा ये होता है ना कि ये स्लिम भी लगता है साइड के तरफ से और गंदगी भी यहाँ पर से नहीं आती है। तो मैंने इस सैमसंग का crystal ultra H D forty three inch का रिव्यू करके तो आपको दे दिया और प्राइस की भी बात कर लेते हैं, अवेलेबल मॉडल्स की बात करते हैं। तो तैंतालीस इंच का जो मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया वो स्टार्ट होगा थर्टी टू थाउजेंड से, फिफ्टी इंच का आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड से स्टार्ट होता हुआ दिखेगा, फिफ्टी फाइव इंच का फोर्टी एट थाउजेंड से स्टार्ट होगा एंड सिक्सटी फाइव इंच का आपको सेवेंटी थ्री थाउजेंड से आपको मिल जाएगा स्टार्ट होता हुआ। ये आपको फ्लिपकार्ट एंड अमेजॉन दोनों वेबसाइट पे मिलेंगे एंड कुछ गुडीज भी मिलते हैं, कुछ कैशबैक्स भी मिल जाएंगे, तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं, आपका फायदा जरूर होगा। एंड साथ ही साथ कुछ लिमिटेड पीरियड के लिए सैमसंग स्लिम फिट जो कैम है दोस्तों एटी नाइन हंड्रेड का, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, बट लिमिटेड पीरियड के लिए ये ऑफर है, आप चेक कर सकते हैं। एंड जितना देर मैंने इस टीवी को यूज किया है दोस्तों, उसके हिसाब से तो मैं बोल सकता हूं आराम से कि अगर आपका budget thirty to thirty five thousand होगा, अपने लिए या किसी रिश्तेदार के लिए अगर आपको रिकमेंड करना है तो ये Samsung का आप Crystal Ultra H D recommend definitely कर सकते हैं। मैंने तैंतालीस इंच वाला रिव्यू किया है, अच्छे मतलब अगर आपका रूम साइज थोड़ा बड़ा भी होगा तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। बट अगर आपका बड़ा हॉल है, थोड़ा और बड़े टीवी अगर आपको लेने होंगे तो आप हायर मॉडल्स को भी डेफिनेटली देख सकते हैं, जो भी आपका बजट अलाउ करता है। तो इस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ तो बता दिया, बट कुछ भी डाउट होगा कमेंट करके पूछ लेना, और बेस्ट बाय लिंक हमेशा की तरह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप चेक कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो में इतना ही, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.